तो बच्चों यह बताईए कि दिस का प्रियोग हम लोग कहां करते हैं? पास रखी हुई चीजों के लिए इसारा करने के लिए ठीक है? और दैट का प्रियोग? दूर रखी हुई चीजों के लिए इसारा करने के लिए ठीक है? जैसे यह मेरी किताब है इसको आप लोग कैसे बोलेंगे? This is my book यह मेरी किताब है यह मेरा दोस्त है दोस्त का होता है फ्रेंट तो कैसे बोलेंगे यह मेरा दोस्त है? This is my friend This is my friend This is my friend यह मेरा दोस्त है है के लिए हम लोग क्या यूज कर रहे है Is ठीक है मेरा के लिए My इसी तरीके से तुम्हारा के लिए क्या यूज किया जाएगा Your जैसे यह किताब तुम्हारी है तो क्या हो जाएगा यह किताब तुम्हारी है तो this book यह किताब यानि किताब से पहले this आ रहा है न तो this पहले बोलेंगे this book this book is yours यह आप कह सकते हैं this is your book this is your book this is your book है न इसी तरीके से दूर रखी वस्तु के तरफ इसारा करने के लिए that का प्रयों किया जाता है that की मीनिंग क्या होती है t-h-a-t t-h-a-t that that means वह दूर रखी वस्तु के तरफ इसारा करने के लिए हम लोग that का प्रयों करते हैं ठीक है तो जैसे वह मेरा दोस्त है वह मेरा दोस्त है तो क्या हो साएगा that is my friend very good that is my friend that is my friend है न आसान? बिलकुल आसान है वह मेरा घर है वह मेरा घर है क्या होगा छोटी? that is my home home means घर home means घर वह मेरा घर है that is my home वह मेरा घर है वह मेरा बैग है that is my bag very good that is my bag that is my bag वह मेरा घर है sorry bag है bag है वह मेरी गाए नहीं है वह मेरी गाए नहीं है that is my not not cow my cow that is not my cow है ना that is not my cow तो हमें यह समझ में आता है कि दिस का प्रयोग पास रखी वस्तू की तरफ इसारा करने के लिए दिस का प्रयोग करते है जैसे छोटी के हाथ में क्या है bag उठाओ bag अपना हाँ इसको बोलोगी क्या यह मेरा बैग है तो क्या कहोगी इसको this is my bag this is my bag अब आपको करना है कि यह मेरी बहन है तो क्या बोलोगी this is my sister very good this is my sister यह मेरी बहन है this is my sister है ना समझ में आया आप लोगों को this और that का प्रयोग हम लोग कहा करते हैं तो that का प्रयोग दूर रखी वस्तू के लिए और this का प्रयोग पास रखी वस्तू के लिए किया जाता है हम इसा ध्यान रखें ठीक है तो कुछ sentence और हम लोग सीखते है यह मेरी मा है मा यह मेरी मा है यह मेरी मा है This is my mom Mom, mommy या mother ठीक है? This is my mom यह मेरी mom है ठीक है? वह मेरे पिता है That is my father Father या daddy या pop लेकि pop मत कहना फादर ठीक है That is my father वह मेरे पिता है है न? या मेरी cycle है This is my cycle Bicycle बोलते हैं वह एक अच्छा लड़का है That is a good boy That is a good boy वह एक अच्छा लड़का है That is a good boy मैं एक अच्छी लड़की हूँ No, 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 मैं नहीं यह एक अच्छी लड़की है This is a good girl This is a good girl वह एक अच्छी लड़की है थोड़ा तीज बोले Speak loud Speak loud तो समझ में आगे आप लोगों को This or that कप्रियो तो फिर हम कल क्या सिखेंगे दोज और दीज कप्रियो कल हम लोग सिखेंगे दोज और दीज कप्रियो कब कहां और कैसे करते हैं तब तक के लिए Bye